रोबोवाई मेरी पत्नी को एक चुडेल ने अपने बस में कर लिया है और वो उसको परिसान करती है आज तो उसने मेरी पत्नी को अपने साथ जंगल के ओर लेकर गई है और वो पता नहीं मेरी पत्नी के साथ क्या करने वाली है आप मदद करो रोबोवाई कहा है चुडएल चलो बताओ हमको तूरा नखांग चलते हैं और तम्हारे पत्नी को बचा दे लाते हैं वो बहुत पर divisions कर रहे हैं उसको मैं सबक सिखा कर भी मानूंगा बहुत दिन से मैं उसकी तरास कर रहा हूं पर मिलतीज में ही चलो आज देखते हैं उसको कैसे परिशान कर रही सब लोगों को रोबो वोई बहुत देर हो चुकी है वो चुड़ेल को मेरी पतनी को लेका निकले हुए अब मुझे लगता है कि वो जंगल के बीचों बीच पहुँच चुकी होगी रोबो वोई बीना बिलंब के हुए जंगल की ओर प्रस्थान कर देते हैं क्योंकि रामो की पतनी का पता चल चुका था कि रामो की पतनी जंगल के किस छोर पर है रोबो वोई धीरे धीरे जंगल की उस छोर तक जाने लगता है और इधर रामू भी रोबो वोय का पीछा करते करते जंगल की ओर प्रस्थान कर देते हैं और अपनी पत्नी को ढूणने का प्रयास करते हैं जंगल की उस छोड तक जाने में रामू को भी काफी समय देते हैं इधर चुडेल सीमा को काफी परिशान कर रही थी और सीमा भी डरी सहमी चुपचाप सुन रही थी इधर रोबो वोय भी वहाँ पर प्रवेश करता है लड़की को पास आता देख चुडेल खुस हो जाती है हाँ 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 आज तो मेरे पास दो सिकार हो गए हैं आज तुम दोनों को मार कर मैं खाऊंगी और अपना पीट भरूंगी क्योंकि मैंने बहुत दिनों से अभी तक बोजन नहीं किया था चुडेल सीमा को भीखोस कर देती है जब सीमा को होश आता है तो चुडेल की ओर रोबोबॉय को जाता देखकर सीमा ड़ जाती है इधर रोब वाय वार पर वार कर रहा था पर चुड़ेल को कोई भी वार नहीं लग रहा था पर चुड़ेल अपनी सारी सक्तिक हो चुकी थी और रोब वाय अब वार पर वार कर रहा था अब वार पर वार करते करते चुड़ेल की मृत्यु हो जाती है